Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है डिफरेंस बिटवीन सरसों एंड तोरिया या टोरा। ये दोनों ही तिलहन हैं, तो चलिए आज इनके विषय में जाना जाए। आज सबसे पहले ये सरसों, ये भारत में सबसे ज़्यादा तेल निकालने के लिए उपयोग होता है। ये Brassica nigra वैज्ञानिक नाम वाले पौधे के बीज हैं। तेल निकालने के अतिरिक्त इसका उपयोग भोजन को छौंकने में भी होता है और कई तरह के सॉस भी इससे बनाए जाते हैं। सरसों से मिलती जुलती ही राई तथा सरसों के तेल के गुणों को जानने के लिए आप हमारे पिछले वीडियो देख सकते हैं। सर्दियों में सरसों के हरे मुलायम पत्तों का साग उत्तर भारत में बहुत प्रचलित है। यह हर परचून की दुकान में उपलब्ध है। इसके 100 ग्राम का मूल्य पंद्रह रुपये से शुरू हो जाता है। सरसों लगभग तीन चार साल तक ठीक रहती है। इसके लिए आप अच्छे से बंद होने वाले डब्बे में नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। यदि रखी हुई सरसों में फंगस आ जाए या इसकी गंध बदल जाए तो आप इसको उपयोग ना करें। आज दूसरा है ये तोरिया या तोर्रा। दिखने में ये बिल्कुल सरसों जैसा है क्योंकि ये सरसों के ही परिवार का सदस्य है, जिसका उपयोग तेल निकालने के लिए ही होता है। ये छोटे-छोटे बीज Brassica napus, जिसका पुराना नाम ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस है, नाम वाले पौधे के बीज हैं। इसका असल जन्म स्थान स्पष्ट नहीं है, परंतु इसको भूमध्य सागरीय क्षेत्र के यूरोप के देशों की पैदावार माना जाता है, पर आज ये लगभग पूरी दुनिया भर में उगाई जाती है। यह अमेरिका, कनाडा और जापान में Canola नाम से जानी जाती है, जबकि यूरोप, अन्य एशियन देशों और भारत में ये रेप सीड के नाम से प्रचलित है। यहाँ ये रेप शब्द लैटिन शब्द रापा या रैपम से उत्पन्न है, जिसको शलजम या टर्निप के लिए उपयोग किया जाता है, क्योंकि शलजम भी इसी परिवार का सदस्य है। भारत में इसकी पैदावार उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, असम, बिहार और उड़ीसा में होती है और इसका उपयोग भारत में भी तेल निकालने के लिए ही किया जाता है। तेल निकालने के बाद बचे हुए छिलके को जानवरों के चारे के लिए उपयोग में लाया जाता है। विदेशों में तोरिया या रेप सीड के बहुत छोटे कोमल पत्तों यानी शूट्स को सलाद में उपयोग किया जाता है। यह तोरिया बाजार में परचून की दुकानों में उपलब्ध नहीं है। इसको आप उन क्षेत्रों जहां इसकी खेती होती है वहीं से स्थानीय तौर पर प्राप्त कर सकते हैं। ये गोल गोल काले दाने सरसों के हैं, जबकि ये छोटे भूरे काले से दाने तोरिया है, जिसको आप यहाँ स्पष्ट देख पा रहे होंगे। यहाँ आप देख सकते हैं दोनों का दरदरा पिसा रूप लगभग एक समान है और इसके कच्चे रूप का स्वाद भी लगभग एक समान ही है। आपको कोई संशय ना हो इसलिए यहाँ हमने तोरिया के साथ राई के दाने भी रख लिए हैं। देखने में ये दोनों आपको एक जैसे लग रहे होंगे, पर यदि आप इस तोरिया के बीज को कच्चा खाएं तो आपको इसका स्वाद हल्का कड़वा तथा तेल युक्त लगेगा, जबकि राई खाने में झाल युक्त या पंजेंट और हल्की खट्टी लगती है। और इसी कारण राई का उपयोग दुनिया भर में अचार और विभिन्न प्रकार की सॉस में किया जाता है। सरसों और तोरिया दोनों के ही तेल काफी स्वास्थ्यवर्धक होते हैं। सरसों के तेल की तरह ही तोरिया का तेल यानी Canola ऑयल का स्मोक पॉइंट काफी अधिक होता है। और हम आशा करते हैं कि आज की हमारी सरसों और तोरिया की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.